हाय फ्रेंड्स तो चलिए आज instant इडली बनाने की रेसिपी देख लेते हैं। तो देखिए मैंने सूजी और दही को अच्छे से फेंट लिया है। मैंने एक कप सूजी में आधा कप दही डाला था फ्रेंड्स। तो अब मैं इसमें इनो डाल के इसको फिर से एक बार फेंट लूँगी ताकि बैटर थोड़ा फ्लफी हो जाए और इडलियाँ मेरी सॉफ्ट सॉफ्ट बने। अब मैं इन बैटर को अच्छे से सांचों में डाल दूँगी और इधर मैंने कुकर में पानी गर्म करने बैठा दिया है और अब मैं इन सांचों को उस पानी में गर्म पानी के ऊपर रख दूँगी और सीटी नहीं लगाऊँगी। उसको बस ढक्कन लीड हटा के बस ढक्कन से उसको ढक दूँगी। देखिए मेरी इडली बन के अब तैयार हो गई है। मैंने देखिए अब चाकू से चेक भी कर लिया है। बहुत ही सॉफ्ट इडलियाँ बनी हैं। ये पहली बार में मेरी सोलह इडली बन के तैयार हो गई है और मैं अब इनको निकाल लूँगी। देखिए मेरी इडलियाँ बन के रेडी है। अब मैं आपको चटनी बनाना देख बताती हूँ। तो देखिए मैंने नारियल की गिरी, भुने हुए चने, इमली का पानी, नमक और ग्राइंडर में मैंने मिर्ची, धनिया ये सब सब ऐड कर दिया है। और इमली का पानी भी मैं छान रही हूँ ताकि इसमें लम्स ना रहे और अगर इमली का नहीं छानते अच्छे से तो इसमें थोड़ा किरकिर करता है। आ, तो उसके बाद मैंने देखिए इसको ग्राइंड कर लिया। ग्राइंड करने के बाद इसमें मैं तड़का लगा दूँगी कड़ी पत्ता और राई का। और इससे चटनी का टेस्ट और बढ़ जाता है फ्रेंड्स। आप एक बार घर पे ट्राई करके देखिएगा। अगर मेरी ये रेसिपी लगे अच्छी तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा friends. Thank you for watching friend. Thank you.